उन सभी महात्मा गुरुपुत्रों के पास जाकर महाराजा त्रिशंकु ने उनको प्रणाम किया और लज्जा से अपने मुख को थोड़ा नीचे किया और हाथ जोड़कर उन सबसे कहा, हे गुरुपुत्रों, आपका कल्याण हो। महात्मा वशिष्ठ ने मेरे यज्ञ करने से स्वीकृति नहीं दी है। मैं एक महान यज्ञ करना चाहता हूँ, इसलिए आप उस यज्ञ के लिए मुझे आज्ञा दें। राजा त्रिशंकु ने कहा, मैं आप सब गुरुपुत्रों को नमस्कार करता हूँ और आप सबको प्रसन्न करना चाहता हूँ। आप सब तपस्या में रहने वाले ब्राह्मण हैं। मैं आपके चरणों में अपना मस्तक रखकर यह याचना करता हूँ। हे गुरुपुत्रों, मेरी यह याचना है, आप एक चित्त होकर मेरे अभीष्ट की सिद्धि कीजिए और ऐसा कोई यज्ञ मुझसे करवाइए जिससे मैं सशरीर देवलोक जा सकूं। महाराजा त्रिशंकु ने कहा, हे तपोधनी गुरुपुत्रों, महात्मा वशिष्ठ जी ने मेरा प्रस्ताव स्वीकार नहीं किया। मेरे समस्त गुरुपुत्रों की शरण में आने के सिवा मेरे पास और कोई उपाय नहीं था। महाराजा त्रिशंकु ने गुरुपुत्रों से कहा, समस्त इक्ष्वाकु वंश के लिए राज पुरोहित वशिष्ठ जी हैं और वह परम गति हैं। उनके पश्चात आप सब लोग मेरे लिए परम देवता के समान हैं। हरिः ओम। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये बालकाण्डे सप्तपञ्चाशः सर्गः सम्पूर्णम्।